हेलो गाइस, मैं हूं Nidhi Sharma और NCERT summary YouTube channel पे आपका स्वागत है। आज हम class 7th की हमारी पोयम है Garden Snake, बगीचे का सांप। आज हम इस पोयम को डिस्कस करेंगे। So let's start. Have you ever seen a snake fighting a mongoose और getting into a hole और स्विमिंग इन द रिवर? क्या आपने कभी किसी सांप को किसी नेवले से लड़ते हुए देखा है, या फिर सांप को अपने बिल में जाते हुए देखा है, या फिर सांप को नदी पे तैरते हुए देखा है? एवरीवन, ऑलमोस्ट एवरीवन, लगभग सभी के सभी believes that snake are dangerous, सभी के सभी ये विश्वास करते हैं कि सांप काफ़ी खतरनाक होते हैं। Some are, most are not, लेकिन कुछ लोगों का ये विश्वास है कि ज़्यादातर सांप खतरनाक नहीं होते। Read this poem on a harmless garden snake. तो हम इस पोयम में किसके बारे में पढ़ेंगे? एक हार्मलेस, जो किसी को नुकसान नहीं पहुंचाता है, एक ऐसा बगीचे का सांप है, हम इस पोयम में उसके बारे में पढ़ेंगे। I saw a snake and ran away. Some snakes are dangerous, they say, but mother say that kind is good and eat up insect for his food. तो इसमें जो पोइट हैं वो बताते हैं कि मैंने एक सांप को देखा और मैंने, मैं सांप को देखते ही वहाँ से भाग गया, क्योंकि जो कुछ सांप है वो काफ़ी डेंजरस होते हैं, खतरनाक होते हैं, ऐसा उन्होंने सुना है। लोग कहते हैं कि सांप काफ़ी खतरनाक होती हैं, लेकिन जो पोइट की मदर है वो कहती है कि ये वाला जो सांप है, this is good, this kind is, that kind is good, कि इस तरह का जो सांप है, ये वाला जो सांप है वो काफ़ी अच्छा सांप है। और ईट सब होता है खाता है, ये क्या खाता है? ये सिर्फ कीड़े मकोड़ों को ही खाता है अपने भोजन के लिए। So when he wiggles in the grass, तो जैसे ही विगल्स होता है ऐसे घूम घूम के लपेटे मार के ऐसे रेंग के चला, तो वो जब घास में ऐसे टेढ़ा मेढ़ा चल रहा था, आई विल स्टैंड असाइड, तो मैं एक साइड खड़ा रहा, एंड वॉच हिम पास, और मैंने उसको अपने साइड से ऐसे जाते हुए देखा कि कैसे वो मेरे साइड से बिल्कुल निकल के चला गया। And tell myself there is no mistake, और मैं अपने आप से बोला कि इसमें कोई गलती नहीं है, इसमें कोई दो राहें नहीं है, it is just a harmless garden snake, कि ये जो सांप है वो तो बिल्कुल किसी को नुकसान नहीं पहुंचाने वाला एक बगीचे का ही सांप है। तो हमारी पोयम है Garden Snake और इनके पोइट है मोरेल एस एल्सोने। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। आई होप आपको वीडियो काफ़ी अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। कल फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।